तो हेलो समों एंग गया तो कैसे हैं आप लो अई होप कि आप सो बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया रहे ना तो जैसे कि हम सब जानते ही है कि इस बाइब फ्री फायर ने इलाइट पास्ट डिसकाउन में नहीं दिया है तो मैं भी उन्हीं बंदों में से हुए जो इलाइट पास्ट डिसकाउन में आने का इंतिजार करता है तो मैं भी चल पड़ा इलाइट पास्ट 500 डायमेंट से खरीदने हैं और वेट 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 अज मैं तो आपको बताना ही भूल गया हमारे इस वीडियो में है पूरे तीन से डायमेंट का गिमवेश जिससे आप नया टॉपफ इवेंट बिल्कुली फ्री में कम्पलीट कर पाएं और आपको यह इमोट कैसे लगा कमेंट करके नीचे जरूर बताईएगा और उसके साथ अपनी यूईड देना मत भूलना कि मैं आपकी आईडि में पूरे तीन से दस डायमेंट का टॉपफ कर पाऊं और आपको यह जो नया इमोट है वह मिल जाए बिल्कुली फ्री में औ अगर आपने अभी तदेजी इस्वीडियो के ने किया है इस वीडियो की लाइक चैनल कर देजिए सब्सक्राइब से करना मत बूलना कि आपको हमारी सारी वीडियो के नोटिपिकेशिन मिले सबसे पहले तो चलिए पहले अपने लाइट पांote कर लेते हैं अप्ग्रेड और अगर ये वीडियो आक्टूबर में आए तो माफ कर देना क्योंकि मैं ये वीडियो 30 तारीक को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये तो हो गया हमारे इलाइट पास का ट्रेलर तो अब चलिए कर लेते हैं इलाइट पास को अपग्रेड अरे भाई मेरे कोई इलाइट पास लेना है प्रियाउडर नहीं तो चलिए कर लेते हैं इलाइट पास को पूरे 4.99 एवन से अपग्रेड तो हमने अप्ग्रेट कर लिया है लाइक पास और अगर आप जाते हैं तो आप इस पार्ट को स्किप भी कर तकते हैं आप डायरेक्ट वीडियो में भी जा सकते हैं तो ये मेरे को कटाना और स्पोर्स काड की स्किन मिल चुकी है और मुझे मिल चुका है स्ट्रीट एंजल बंडल जब तक मैं रिव्यू कराता हूं तब तक मैं हो जाता हूं चुप तब तक आप पूरा वीडियो देखिए तो इधर ही हमारा एलाइट पास होता हैं कम्प्लीट तो छलिए अब बढ़ते हैं हमारे वीडियो की और हमारी इधर bet Ph jurisdiction में होनयवाला है तो ट्रेनिंग मोड में आपको यह ब्लूट ले लेना हैं और जिस पोजिशन में आया हूं आपको अगर में आ आने के बाद आपको गाड़ी को बैक ओडा एक्शन लेके जाना है और दिवार से एक टकर हलका सा लगाना है और टकर देने के बाद आपको उपर जो डिसेट का बटन देख रहा है उसके उपर क्लिक कर देना है तो डिसेट करने के बाद आपका जो गाड़ी ऐसे टेलिपोर् करते वे कोई एनिमी या आपका फ्रेंड देख लेता है तो वह का सप्प्राइज एनमेज हो जाएगा तो चलिए बढ़ते हमारी नेक्स्ट ट्रिक की और ऊपर को करना है तो जैसे आप उन्दोनों कीओपार करके प्रेस करना है तो आपको एक magic देखने को मिलने वाला है तो चलिए देख लेते हैं क्या होता है तो इधर आप देख सकते हैं मैं उधर आज जो का हूँ जिदर आना बिल्कुल ही impossible है और आप मेरी car को देखी सकते हैं वो बिल्कुल ये एर में stuck हो चुकी है और ये देखने में बिल्कुल ही funny लग रहा है तो चलिए बढ़ते हैं हमारी next trick की और तो हमार जो next trick है वो इधर lobby में होने वाला है तो आपको इधर lobby में आ जाना है और clash को ड्रेंक सेलेक्ट कर लेना है तो आप इधर देख सकते हैं मैं अब भी gold 3 में हूँ सकते हैं तो एक तरीके से आप इसे glitch भी कह सकते हैं आपके friendlish में एक ऐसा player होना चाहिए जो classic और रैंक में heroic में हो तो screen पे जो id दीख रही है ये arrow ib की id है आप वो extreme आरे आप उसे follow कर जाना है सबसे पहरे आपको उसके profile पे जाना है lifetime से आपको कर देना है classic में और फिर आपको किसी भी detail के बटन पे क्लिक करना है और अपनी uid खोल लेनी है तो अब चलिए gallery में जाके देख लेते हैं तो इदर आप देख सकते हैं वो जो heroic 2 में था अब मैं भी heroic 2 में आ चुका हूँ तो यह क्लिच कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे next trick की ओर हमारे जो next trick होने वाला है वो होने वाला है ट्राइंवान यह वाला जैसे कि आपने thumbnail में देखा ही होगा तो एर में वाक करने के लिए आपको sports car की जरूर पढ़ने वाली है तो sports car लेके आपको इस देखे पर आ जाना है और आपको जो जंप और नाइट्रो का बटन दिख रहा है उस पर एक एक करके प्रेस कर रहा है आप एक बार करेंगे दो बार करेंगे तीन बार करेंगे यह बग जरूर हो जाएगा लेकिन आप हार मत मानिएगा और अगर आपने वीडियो का लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दिजिए और वीडियो का 50 लाइक का टार्गेट कम्प्लीट कर दिजिए आपको जम पर नाइट्रो के बटन पे एक साथ करके प्रेस करना है और जैसे आपको काड़ी टकराए आपको एकजिट के बटन पे क्लिप कर देना है तो इधर आप देख सकते हैं कि मैं हवे में आ चुका हूँ और ऐसे करते हैं मुझे एनिमी या फिर मेरे फ्रेंड्स देख लेते हैं तो वो पक्का सप्रॉआज अनमेज हो जाएंगी तो दर आप देख सकते हैं मेरे जो निचे जो एनिमी खड़ाता इसका रियक्षिन कुछ आता होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारी next trick की और हमारे जो next turn आखर प्रिक होने वाला है वो फिर से गर social zone में होने वाला है तो आपको फिर स्वेह ले लेना है और स्पोर्सका लेके मैं जेखे पर जा रहा हूँ आपको उससी जगे पर जाना है और प्रिश्पेट करना मत बूलना या पॉड़े में पाडिस्पेट करने के लिए आपको कुछ नहीं बस आपको वीडियो कर देने लाइक चैनल कर दिना सिस्क्राइब और बेल नाड़ विट को आल पे सेट कर देना है और वीडियो का नीचे कर देना है और इधर आपको अपनी गाड़ी को सेम इस पोजीशन पे सेट कर देना है गाड़ी को इस तरह की सेट करने के बाद आपको फिल्ट से जब नाइट ओगे बटन प्रेस्टे माल करना है और आप ट्रेनिंग मोड की बाहर बहुत जाएंगे तो चलिए देखते हैं जिदर आप देखी सकते हैं मैं ट्रेनिंग मोड के बाहर आ चुका हूं और इधर मेरे स आपको लैंड और वाटर के बिल्कुली आसपास रहना है और नाइट्रों के बटन पर प्रेस्ट कर देना है और जैसे आप नाइट्रों के बटन पर प्रेस्ट करेंगे आप जैसे लैंड में पहुंच जाएंगे आपको गाड़ी से एक्जिट कर देना है और जैसे आप ग और यह देखे में बिल्कुली फणी लग रहा है तो आपको यह सारे बग्स और फिक्स कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो कर देना लाइक चानल कर देना सिस्क्राइब बेल नोड़ी वीजिंग को और पेस्ट कर देना कि आपको हमारी सारी वीडियो की नोटि